जहां एक तरफ राजगाट पर परदर्शन चल रहा है, आमरण अंशन चल रहा है मैं आपको एक ऐसी शक्सियत से मिलवाने जा रहा हूँ दो साल पहले इन्होंने अडॉप्ट की थी, उनका सारा खर्चा खुद उठा रहे हैं इंटरनेशनल होकी प्लेयर हैं, भारत की टीम से खेलते हैं जहां एक तरफ राजगाट पर परदर्शन चल रहा है, आमरण अंशन चल रहा है मेरे पीछे आप देख सकते हैं, सारी महिलाएं जमा हैं, नियाई के लिए गोहार लगा रही है कि बलतकार के खिलाफ जो कदम सरकार उठाए, वो सक्त कदम हो और उन्हें सजा दी जाए वहीं दूसरी तरफ, मैं आपको एक ऐसी शक्सियत से मिलवाने जा रहा हूँ जिन्होंने खेल के ही मैदान में नहीं, बलके बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, अंदोलन को लेकर इन्होंने एक बहुत अच्छी शुरुवात की है, 24 बेटियां दो साल पहले इन्होंने अडॉप्ट की थी, उनका सारा खर्चा खुद उठा रहे हैं इंटरनेशनल होकी प्लेयर हैं, भारत की टीम से खेलते हैं, अजीत नांगल नाम है सर, बहुत-बहुत स्वागत है आपका सर, सबसे पहले तुम्हें जानना चाहूंगा कि यह इंस्पिरेशन कहां से मिली आपको, क्या सोचा, कहां से पहल की, क्या आपने 24 बेटियां अडॉप्ट किये हैं, लेकिन आपने अडॉप्ट की, शुरुवास से कुछ बताएं दरह हमें देखें, मैं यह बात है, 2017 की सुक्वा एक अटेक हुआ था, सुक्वा अटेक, तो वहां पे गोतम गंबीर ने जो हमारे जवान शहीद हुए थे, 25 जवान शहीद हुए थे, उनकी 18 बेटियों को उन्होंने स्पोंसर किया था, एजुकेशन स्पोंसर किया था, तो मुझे आइडिया है कि हम और भी स्पोर्ट्स परसंस को आगे आना चाहिए, और मेरा है मानना है कि आजादी के बाद दुनिया में, हिंदुस्तान में, अगर एक चीज जो रह गई है, जिस पे कभी किसी सरकार ने ध्यान ने दिया, वो है गरीब और ज़रुद मन्द लड़किया, तो मुझे लगा कि मैं किसान परिवार से हूँ, तो मेरे पिताजी से मैंने कहा कि मैंने अब गेम मेरा मैंने छोड़ दिया है, इसके बाद मुझे कुछ ऐसा करना चाहिएगा जो मैं समाज के लिए कुछ कर सकूँ, तो मेरे फादर साब ने बता है कि अगर बेटा, अगर गरीब लड़कियों के लिए कुछ करोगे, तो जैसे हमारे समाज में भी बेटियों को ज़्यादा तवज्यों दी जाती है, तो बोले आप सारे काम ये मंदिर मस्जीद ये छोड़के, आप गरीब बेटियों को गोद लो और उनके लिए कुछ करो, तो कैसे पूरा प्रोस स्कूल में गया, मेरा पास में गाओं है, उदर गाओं का गवर्मेंट सीनियर स्केंडी स्कूल था, तो मैं प्रिंसिपल में से मैं मिला, मैंने कहा कि जो ही स्कूल की और आसपास की जो भी सबसे जरूरतमंद और गरीब बेटी है, मुझे वो 21 गल्स अडॉप्ट करनी है, तो वो स्टार्टिंग में बहुत अलग सा लगा कि लोग एक भी बेटी अडॉप्ट नहीं कर पाते हैं, और ये 21 के लिए बोल रहे हैं, क्या ये कर सकते हैं, ऐसा करेंगे, तो लेकिन फिर मैंने मेरा सारा बैगराउंड मैंने सब बताया, तो पूरे गाओं को उन लोगों को ट्रस्ट हुआ, उनकी फैमिली मेंबर में, मेरी कुछ बेटियां जिनके फादर नहीं है, कुछ बेटियां जिनकी मदर नहीं है, तो उन पेरेंट्स से मैं मिला, मैंने बताया कि मैं ऐसे ऐसे करना चाहता हूं बेटियों के लिए, तो उन्होंने मेरे पे ट्रस्ट किया, और आज मेरी बेटियां दो साल हो गया और आप यकीन मानो कि अगर उनकी पर्फोर्मेंस में आपको गिनवाना शुरू कर दूँ तो बहुत कम पढ़ जाएंगी इतनी पर्फोर्मेंस बढ़ गया उनकी स्पोर्स में, अजुकेशन में और बाकी चीज़ें तो इसमें आपकी वाइफ का क्या कहना था क्यूंके आप शादी शुदा है इसे में एक पतनी का किरदार जो है बहुत एहम होता है किसी भी पती की जिंदगी में जब आपने ये सोच अपनी बनाई और जब आप अडॉप्ट करने के लिए गए तो आपकी पतनी का क्या वेव पीछे कोई था तो वो मेरी वाइफ भी थी मेरी वाइफ मेरी माँ मेरी बेने सब लोगों को सब ने मेरे को इतना ज्यादा इस बात के लिए कहा कि बहुत अच्छा काम कर रहे हो अगर आप ये कर सकते हो तो आप यकीन मानिए कि मुझे घर होगा कि मैं ऐसे होकी प्लेयर की पतनी हूं कि जिसने 23 बेटियों को अडॉप्ट किया ये मेरी वाइफ की वर्डिंग थी तो वह बहुत खुश थी क्या बात है याने के वाइफ ने पूरा-पूरा साथ दिया अपने हस्बेंड का अब ये जानना चाहेंगे सरम आप यहां पर आए हैं आप यहां पर इतना लेकिन सही में इन लोगों के लिए सोचने वाले सवासो आदमी भी नहीं हैं इंदुस्तान में उन में से एक हमारी बड़ी बेहन है सवाती मालेवाल और इतना बड़ा काम कर रही है यह अपनी बेटियों के लिए अपने परिवार के लिए तो हरा आदमी करता है जो दूसर और मेरे शुख बहुत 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 शुक्रिया हम से बात करने के लिए तो यह थे अजीत नांगल जू dest जफ पर बताया है कि अपनी बेटियों के साथ स्वाती मालीवाल को समर्थन देने राजगाट पर आए हैं और ये एक बहुत बड़ी सीख भी है कि खिलाडी ने 24 बच्चियों को डॉप्ट कर रखा है और उनका खर्चात पूरा का पूरा पढ़ाई से लेके रहन सेहन का सारा का सारा वो उठा रहे हैं तो ये कि बहुत बड़ी पहल देखने को मिलती है कैमरा परसन मुकल के साथ जोहेब हमाद सत्ते खबर दिल्ली